श्री बालाजी महराजी की सियावर्य रावे जन्रे की ये उस समय की बाद है जब सीता महिया का हरण रावन ने कर लिया और हनुमान जी जब लंका के अंदर सीता महिया का पता लगाते लगाते पहुचे तो सुनिये वहाँ पर कैसा चमतकार मेरे हनुमान जी ने किया और जब रावन को पता चला कि एक वानुर लंका के अंदर आ गया भे तो सुनिये रावण और हनुमान जी के बीच में कैसी बात चित चल रही है और कैसी बात इस भजन के मात्रें से सुनियेगा लंका गरजी रावण अवदपुरी भगवान दोनों दल के बीच में गरज रहे हनुमान हनुमान जी का रंग कैसा होता गए लाल लंगोटा हाथ में सोटा अर चली पवने की चाल गए ये राम भक्त मत वाला किसका माता अंजनी को लाल गए अब सुनिये जब हनुमान जी लंका के अंदर गए तो क्या हुआ सुनिये कि बजरंगी पहुचे रहे लंका के अंदर जैसे हनुमान जी पहुचे और रामण को पता चला कि एक वानर लंका के अंदर आ गया गए तो सुनिया हनुमान जी और रामण की बीच में कैसी बात्चीत हो रही है इस भजन के मात्रम से जानते हैं क्या कि बजरंगी पहुचे रहे बजरंगी पहुचे रहे दशानन के दरभार में कि बजरंगी पहुचे रहे दशानन के दरभार में कि बजरंगी पहुचे रहे दशानन के दरभार में बज़ रंदी वो जे ले जदे सिनी राँ और हरवाज की जब लंका के अंदर गए तो उन्हीं किसी बात का भय नहीं था कूल दर नहीं राँम का नाम लेकर सीधे लंका के अंदर चले गए बोलो जै जै स्री राँ क्या हुआ सुनिये ना घब राया ना सकुचाया राम भक्त मत वाला ना घब राया ना सकुचाया लेकिन रामण कहने लगा सुन्रे रवानर यो तूने क्या कर डाला ऐसा कौन सा खेल रहा है तू मेरी लंका में आकर बड़ी सुन्दर सी वात्या बोला रावण सुन्रे रवानर क्या तूने कर डाला अर आज पढ़ाने तेरा लंका पति रावण से पाला तो रावण कहा रहा है क्या हनुमान जुसे बस नाम में ही काफी है बस नाम में ही काफी है मेरा तरे तर्दार में जुन्दार में बज रंगी बज रंगी पहुचते है से शारल के दरभार में जुन्दी पहुचे है ओ ओ ओ ओ ओ जदे श्ती रावण जैबो ओई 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 जब इतनी बात हो गई रावण ने कहा कि मेरे जैसा कोई बल्मान नहीं तो हनुवाण जी कहने लगे सुन रावण बड़ी सुन्दर जिवाद बोली हनुवाण जी महराज जुटी सुन रे रावण तेरे जैसा मुर्ख कोई ना देखा तू सीता मैया को रखने की बात करता गए मैं भी भी कहता हूँ तुस्से रावण सुधर जा मेरी रावण की शरण में आजा और बड़ी को छोड़ दे और तू सीता मैया और रावण से लड़ने की बात करता है जबकि की तू एक छोटी सी लश्मन की रेखा को पार नहीं कर पाया सुन रे रावण तीरी जैसा मुर्ख कोई ना देखा अपने लोबर तेरे जैसा मुर्ख कोई ना देखा अर पार नगर काया तू एक छोटी सी लश्मन रेखा पार नगर काया तू एक छोटी सी लश्मन देखा अभी भी कहता हूँ रामण सुधर जाओ, राम की शरण में आजाओ, क्योंकि डोनों हाथ कुठा कटता लिए उड़ाओ, फिर बताएंगे मेरे राम की शरण में आजाओ, क्यों प्राण कबाता है, क्यों प्राण कबाता है, रामण अपना वेकार में, क्यों प्राण कबाता है, रामण अपना वेकार पजरंगी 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 अब सुनिया हनुमान जी कह रहे हैं रामण से क्या कि तु मेरी राम की शरण पर बैठ कर उनके चर्णों को छूकर मापी मांगे क्योंकि मेरे राम जी बड़े बोले गए अपने भक्तों को तुरंत माफ करते हैं बड़ी से बड़ी गलती को छमा कर देते हैं ऐसे है मेरे राम तु सुनिये रामण क्या कह रहे हैं और हनुमान जी टा कह रहे हैं रामण से वणी सुन्दरती बार दस घंबंड तस शीशी तेरे दसरत पुत्र के आगे और जीश भुचाओ ते प्रणाम कर जुके तु किस्मत जागे किस भुजाओं से प्रणाम कर चुके तो किसमत जागे क्योंकि स्री रामन के बाड़ों से स्री रामन के बाड़ों से ना बचा खोलों से प्रणाम कर चुके बाड़ों से बचरंगी बचरंगी दोचे रे लुषानन के दर्मार में बचरंगी पोचे रे बचरंगी दोचे रे लुषानन के बचरंगी पोचे रे